हेलो स्टूडेंट्स, अब पैराग्राफ नंबर सेवन में हम बात करेंगे कि सिविलाइजेशन के बारे में कि सिविलाइजेशन से आखिर ह्यूमन का क्या रिलेशन है। तो has civilization taught us to be more friendly towards one another, क्या सिविलाइजेशन सिखाती है कि मतलब एक दूसरे के साथ मित्रतापूर्वक रहे? The answer is easy, जवाब सही है, आसान है। Robins the English not the American species, ये इंग्लिश स्पेसीज है ना कि अमेरिकन स्पेसीज है। Peck an elderly robin to death, peck मतलब होता मारना, मार देता है मतलब अपने से जवान रोबिन को। Whereas man English not the American species, ये भी मैन का बात हो रहा है, आदमी का, जो कि अंग्रेज है, अंग्रेज है। तो whereas the man give an elderly man an old age pension, लेकिन मैन जो है वो अपने से बूढ़े आदमी को पेंशन देता है। तो कहीं ना कहीं सिविलाइजेशन कुछ सिखा रहा है। Within the herd we are more friendly to each other than other than are many species of many species of animal, बहुत सारे स्पेसीज ऑफ एनिमल है, उसके रिस्पेक्ट में यदि एनी ह्यूमन एक ऐसा एनिमल है कि अपने झुंड में एक दूसरे के साथ मित्रतापूर्वक व्यवहार करता है, मित्रतापूर्वक रहता है। But our attitude towards those outside the herd, लेकिन हमारा जो रवैया है, एटीट्यूड मतलब होता है रवैया, हमारा जो रवैया है किसके प्रति, जो बाहरी यदि कोई हमारा झुंड में आ जाता है उसके प्रति प्रति in spite of all those that has been done by moralist, इस चीज़ को छोड़कर कि क्या आखिर मोरलिस्ट के द्वारा किया गया है या क्या धार्मिक शिक्षक के द्वारा किया गया है। Our emotion are ferocious, हमारा जो आदत है, इमोशन है, दिमाग है, बिल्कुल फेरोसियस, उग्र हो जाता है। As those of any animal, किसी भी एनिमल की बात हो, वो animals. And our intelligence enable us to give, हमारा जो बुद्धि है वो सक्षम बनाता है, us to give them a scope, scope एक नजरिया देता है, which is denied to even, फिर भी हम इस चीज़ को ठुकरा देते हैं और वो जो जंगली जो प्रवृत्ति का होता है उस, उस चीज़ में हम मतलब हो जाते हैं, अग्रसर हो जाते हैं। It may be hoped, यह आशा किया जा सकता है, यह आशा हो सकता है, दो not very confident, यद्यपि ये या मगर कॉन्फिडेंट नहीं, कॉन्फिडेंट नहीं है, that are more human attitude, मतलब जितना ज़्यादा जो मानवीय रवैया होता है, will in time कम, समय के साथ प्रचलन में आता है। बट सो फार, काफ़ी हद तक omens are not very propitious, संभावना है कि बिल्कुल अनुकूल नहीं है। तो यहाँ तक सेवन नंबर पैराग्राफ कंप्लीट होता है। पैराग्राफ नंबर एट हम बात करेंगे। All those different animal must be borne in mind, हमारे जो दिमाग में है डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट्स मतलब तत्व आते हैं रहते हैं। इन कंसिडरिंग, और इसको कंसिडर करिए यदि ले तो what ideas have done most to help kind, आखिर क्या परिकल्प-, परिकल्पनाएं की जाए जिससे कि मानव जाति का मदद हो सकता है। The idea with which we shall be concern may be broadly divide into two kind, जिस परिकल्पनाएं से यदि हम संबंधित हैं, संबंध की बात करें तो उसको बड़े रूप से दो भाग में बांटा गया, दो प्रकार में बांटा गया। Those that contribute to knowledge and technique, एक तो वो जो कि योगदान देते हैं नॉलेज मतलब ज्ञान, और टेक्निक मतलब होता है तकनीकी, Those that are concerned with moral and politic, moral, moral and politics, and वो जो कि नैतिक और राजनीति के साथ संबंध रखते हैं। I will treat first those, मैं बताना चाहूँगा कि पहले वाले जो पहले वाले जो कि जो योगदान देते हैं नॉलेज और तकनीकी को, उसको मैं प्रीफर करूँगा। ऑथर जी कर रहे हैं that have to do with knowledge and techniques, जो कि करनी चाहिए नॉलेज that means ज्ञान और तकनीकी। अब पैराग्राफ नंबर नाइन में हम डिस्कस करने वाले हैं the most important step were taken before the dawn of history, यानी जो महत्वपूर्ण, जो महत्वपूर्ण और जो कठिनाई भरी कदम जो उठाया गया था, लिया गया था, यानी हिस्ट्री की शुरुआत होने से पहले, इतिहास की शुरुआत होने से पहले। At what stage language is not known, जब लैंग्वेज की भी शुरुआत नहीं हुई थी, यानी लैंग्वेज की जब शुरुआत हुई थी, चालू हुआ था, जो मालूम नहीं है, not known, but we may be pretty certain, लेकिन हम लोग बिल्कुल खुश हैं, सुंदर हैं कि सर्टेन, निश्चित ही, that it began very gradually, बहुत ही धीरे धीरे हुआ होगा। ग्रेजुअली मतलब होता है धीरे धीरे, slow. Without it would been, would have been very difficult to hand on from generation to generation. कह रहा है कि, कह रहा है कि लैंग्वेज इसके बिना बहुत ही कठिन होता कि एक चीज़ को दूसरे जनरेशन, यानी एक वंशज से दूसरे वंशज तक में पहुंचाने में एक कोई चीज़ को भी, without it would have been very difficult to hand on from generation to generation. The invention and discoveries, कौन चीज़, वही आविष्कार जो होता है, डिस्कवरीज, और जो इन्वेंशन मतलब आविष्कार, और जो डिस्कवरी मतलब होता है खोज, दैट वर ग्रेजुअली मेड, जो धीरे धीरे मतलब खोज होता है, बनाता है, बनता है। अब टेन पैराग्राफ में बात करेंगे अनदर ग्रेट स्टेप, जो दूसरा सबसे बड़ा जो कदम है, which may have come either before और आफ्टर, जो आया है आदर उस मतलब हिस्ट्री की शुरुआत होने से पहले या फिर उस पर बाद में, या बाद में, यानी लैंग्वेज की शुरुआत होने के बाद में या लैंग्वेज की शुरुआत होने से पहले, वाज यूटिलाइजेशन ऑफ fire, यानी आग, अग्नि का उपयोग। I suppose that first was chiefly use to keep away wild beast while our ancestors slept. ये जो था, मैं मान लेता हूँ कि जो फर्स्ट में fire आए होंगे, क्यों? क्योंकि जो जंगली जानवर से हमारे एंसेस्टर थे, पूर्वज से जंगली जानवर से बचने के लिए वो आग का प्रयोग करते होंगे, तो कहीं ना कहीं लैंग्वेज से पहले आया होगा। लैंग्वेज हूँ, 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 करके कैसे भी हम मैनेज कर लेंगे, बट आग के बिना हम मैनेज कर पाएंगे वो बड़ी जंगल में कोई जंगली जानवर आके खा जाए तब। तो इस चीज़ को बता रहा है कि शायद आग पहले आया होगा। तो उसके बाद देखते हैं कि but the warmth must have been found agreeable, लेकिन जैसे देखा कि गर्मी में जब ठंडा में जब गर्मी मिला तो उससे गर्माहट का एहसास हो रहा था, तो बिल्कुल ये स्वीकार्यनीय था, स्वीकार किया जा सकता था। प्रिज्यूम्बली मतलब प्रिज्यूम्बली मतलब होता है मानना, प्रिज्यूम्बली ऑन सम ओकेजन, कुछ अवसर में मान लो कि चाइल्ड गोट स्कोल्डेड, चाइल्ड को डांटा जाता था कि for throwing the meat in the fire, मतलब वो ऑथर जी बता रहे हैं अपने सोच को कि कहीं ना कहीं बच्चे हुए उसके बच्चे होंगे आदि मानव के, तो जब वो आग के साथ बढ़ते होंगे अगल बगल, तो जो मीट होता था, मीट को उसके पेरेंट्स लोग या उसके जो समझ सगा संबंधी हैं उसको डांटते थे बच्चे को कि नहीं आग में मीट को मत फेंको, ख़राब हो जाएगा। लेकिन फिर बच्चे तो बच्चे हैं तो डांटा जाता था, बट बच्चे <clears throat> तो बच्चे हैं। But when it taken out it was found to be much better. तो बच्चे तो बच्चे हैं मालूम है, तो जब उसको आग से लिया लाया, मतलब आग में फेंक दिया गया और लाया गया तो बिल्कुल ही बहुत बेहतर लगा, मच बेटर, बहुत बेहतर लगा। And so the long history of cookery began. और वहीं से इसलिए एक लंबा जो इतिहास होता है खाना की शुरुआत, जो खाना की जो शुरुआत है वो चीज़ मतलब चालू हो गया। उसके बाद अलेवन नंबर, अलेवन नंबर पैराग्राफ में बात करेंगे the taming of domestication. Taming मतलब होता है पालतू बनाने का काम। जब जानवरों को जब पालतू बनाने का काम किया गया, specially the cow and the sheep, और ख़ासतौर पे किसको, स्पेशली किसको, गाय को और भेड़ को, must have been made life much pleasure. तो जो लाइफ हो गया, इससे क्या हो गया, लाइफ जो हो गया, जीवन जो हो गया, बहुत ही आनंदमय हो गया, एंड मोर सिक्योर, और बहुत ही सिक्योर हो गया, बचाव हो गया। सम एंथ्रोपोलॉजिस्ट, कुछ मनोवैज्ञानिक का हैव एन अट्रैक्टिव थ्योरी, कुछ अट्रैक्टिव थ्योरी है, कुछ आकर्षित थ्योरी है। The utility of domestic animal, किसको लेकर, जो डोमेस्टिक एनिमल जो पालतू जानवर है उसके उपयोग के लेकर, वाज नॉट फोर्सेंट, ये कहीं कोई पुराना नहीं है, मतलब बहुत पुराना नहीं है यूँ कहे। But the people attempted to tame were the animal that religion taught them. But कुछ जो पीपल्स होते हैं, जो मानव होते हैं, वो इवन इस चीज़ को, जो टेमिंग ऑफ एनिमल्स को धार्मिक से जोड़ दिए, धर्म से जोड़ दिए कि इसको पूजा करो, पूजा करने को सिखाया जा रहा है, इस चीज़ को लेकर कहा जा रहा है। The tribe that worshipped lion, यहाँ तक कि जो ट्राइबल लोग होते हैं, जीवंतुवाद सब जो होते हैं, द वर्शिप्ड मतलब लायन की पूजा करते हैं, और क्रोकोडाइल जब मर जाता है तब पूजा करते हैं। While those to whom the cow और sheep was a sacred animal prospered, मतलब कुछ वो कुछ ऐसे भी होते हैं जो कि गाय को और जानवर को भी पवित्र मानते हैं, प्रोस्पर्ड मानते हैं। आई लाइक दिस थ्योरी, मैं इस थ्योरी को बिल्कुल पसंद करता हूँ। And the entire absence of evidence, मतलब जो पूरे समस्त यानी जो पूरे ऊपर में पढ़े, इसकी, इसकी तो अभी तो मैं पूरे तरह से क्या कहे, सबूत तो है नहीं कि कहाँ से शुरुआत हुआ, कहाँ से आया, बट इंटायर जो एब्सेंस ऑफ एविडेंस, ये मतलब सबूत जो है बिल्कुल अनुपस्थित है, प्रेजेंट नहीं है। For and against, for against किस चीज़ को, उसके विरुद्ध में, क्योंकि अभी तक तो हम इस चीज़ को पसंद कर रहे हैं, इसके विरुद्ध में अभी तो हमें कोई भी सबूत नहीं मिला है हमको, इसलिए I feel liberty to play with you, मैं बहुत ही शांति महसूस कर रहा हूँ इस चीज़ को, इस खेल को लेकर, यूँ कहिए जो नाटक संग्रह है इस चीज़ को लेकर, मैं ये जो मैं लिख रहा हूँ इस चीज़ को लेकर मैं काफ़ी, इस प्ले को लेकर मैं काफ़ी शांति हूँ, काफ़ी शांति महसूस कर रहा हूँ। अब पैराग्राफ नंबर हम ट्वेल्व में बात करते हैं।
Even more important than the domestication, जो सबसे महत्वपूर्ण है इवन डोमेस्टिकेशन से भी, पालतू बनाने से, पाल, जो जानवर को पालतू बनाने से भी जो ज़्यादा महत्वपूर्ण है, was the invention of agriculture. किसकी आविष्कार होना, किसकी शुरुआत होना, जब खेती बाड़ी की जब शुरुआत होगी एग्रीकल्चर की। विच हाउएवर कैसे भी introduced blood thirsty practice into the religion the lasted for many century. तो ये कहा जा रहा है कि जो हमारे पूर्व पूर्वजों हैं, ये अभ्यास जो है काफ़ी मतलब धार्मिक रूप से काफ़ी सेंचुरी से, काफ़ी शताब्दी से चालू हुई है, इंट्रोड्यूस हुई है। Fertility rites tended to involve human sacrifice. जो फर्टिलिटी राइट मतलब होता है जो पुराने समय के जो राइट्स हुए करते थे, एक फर्टिलिटी राइट्स, उस चीज़ को लेकर बताया जा रहा है। जो पुराने समय की जो एक राइट्स हुई थी, इन्वॉल्व हाँ ह्यूमन सेक्रीफाइस, मतलब ह्यूमन सेक्रीफाइस एंड कलानबीज, आदमी को जान देने तक के लिए, और कैनाबिलिज्म मतलब वही होता है जान देने के लिए जानलेवा, ये सब चीज़ हुआ करता था, जान दिया जाता था। फर्टिलिटी राइट्स में क्या होता था कि उसी का एक एग्जाम्पल, चलिए इस चीज़ को हम बढ़िया से आगे एग्जाम्पल में समझते हैं। मोलोच मतलब होता है देवता, उस समय के वहाँ के इंग्लैंड के साथ देवता थे Moloch, would not help the corn to grow unless he allowed to feast on the blood of children. कह रहा है कि मोलोच देवता नाराज हो जाएँगे, मदद नहीं करेंगे अनाज को ग्रो करने में, बढ़ाने में, unless he allowed to feast, जब तक कि वो अपने संतान की, अपने संतान की बलि नहीं दे देता है, अपने संतान की जब तक कि बलि से नहीं देता है, अपने संतान को वो सेक्रीफाइस नहीं कर देता है। तो वो चीज़ बता रहा है, सोचो। और सिमिलर ओपिनियन, और इसी मतलब इस बिल्कुल इस समान पूर्वक रहा, यही समान पूर्वक बात एक और आता है, adopted by the evangelicals of Manchester. मतलब एवेंजेलिकल्स, मैनचेस्टर एक जगह का नाम है, मैनचेस्टर जगह का एक एवेंजेलिकल्स था। In the early day of industrialism, मतलब जब इंडस्ट्रियलिज्म, इंडस्ट्रियलिज्म मतलब क्या होता है कि जो इंडस्ट्री की शुरुआत होने से पहले, अर्ली डे कुछ पहले, when they kept six year old children, जब वो रखा छः साल के बच्चे को, छः साल के छोटे से बच्चे को working twelve to fourteen days, वो काम कराया जाता था। कब, मतलब तेरह से चौ, मतलब चौदह से एक दिन में लगभग तेरह चौदह घंटा तक काम कराया जाता था। In condition that cow must them to die, और स्थिति ऐसी होती थी कि वो बच्चे मर जाते थे। वो एवेंजेलिकल्स का मैनचेस्टर का कहानी बता रहा है कि जब वहाँ पे बच्चे को जब काम कराया जाता था तो यानी इंडस्ट्रियलिज्म का शुरुआत होने से पहले लगभग मानना था उन लोग का कि मैनचेस्टर ऑफ एवेंजेलिकल्स का कि बच्चे को यदि तेरह चौदह घंटे से काम कराया जाता, काम कराओ तो इससे क्या होगा कि it has now been discovered the grain, इससे क्या होगा, हमारा अनाज बढ़ेगा, आएगा नया नया अनाज, एंड कॉटन गुड्स, और जो कॉटन गुड्स होते हैं, कपास के जो सामान होते हैं, कैन बी मैन्युफैक्चर, और आसानी से मैन्युफैक्चर होगा, without being watered by the blood of infants, और बिना इन मतलब बच्चे की बलि दिए, इन केस ऑफ ग्रेन दिए। So perhaps there is some evidence In case of grain the discovery took thousand of year. तो ये सब बात है, बिना बच्चे के दिए ये सब चीज़ संभव नहीं था, बिना बच्चे के बलि दिए। तो ये बता रहा है, ये इंग्लैंड की जो अंधविश्वास वाली कहानी बता रहा है, आज के डेट में ऐसा नहीं होता। तो आगे देखते हैं कि in case of grain the discovery took thousand of years. तो अनाज की डिस्कवरी में हजारों साल लग गए, हजारों साल पहले की आई हुई अनाज है। In case of cotton, cotton goods तो यूँ कहें हाल फिलहाल में, इसलिए बता रहा है कि उससे कंपेयर कर रहा है। Hardly a century, so perhaps there is some evidence of progressive world. इसलिए कह सकते हैं कहीं ना कहीं कुछ प्रोग्रेस हुआ है हमारा जो विश्व में, कुछ ना कुछ जो विश्व स्तर पर कुछ ना कुछ प्रोग्रेस हुआ है, ये चीज़ के बारे में बता रहा है। The last of the great prehistoric invention. अब लास्ट में आता है जो सबसे लास्ट, जो अंततः जो सबसे बड़ा प्री हिस्टोरिक जो आविष्कार हुआ, हिस्टोरिक आविष्कार हुआ, ऐतिहासिक आविष्कार हुआ, वो है आर्ट ऑफ राइटिंग, लिखने की कला, which was indeed a prerequisite of history, जो कि हिस्ट्री में इसको प्रिक्विसाइट मतलब हम इसको नहीं छोड़ सकते, अंत नहीं कर सकते। राइट लाइक स्पीच, जिस प्रकार की राइटिंग लाइक स्पीच मतलब लिखते हुए भाषण देना, डेवलप्ड ग्रेजुअली, ये धीरे धीरे हुआ। And in the form of pictures, और किसके फॉर्म में, वो पिक्चर्स के फॉर्म में, design to convey a message, message को कन्वे करने के लिए, बताने के लिए। It was probably as old as speech, जो कि काफ़ी पुराना था स्पीच के तुलना में। कौन चीज़, पिक्चर ऑफ राइटिंग, भाषण देने से के रिस्पेक्ट में जो ये लिखने की कला थी पिक्चर के साथ, ये काफ़ी पुरानी थी। But from picture to syllable, writing to thence to alphabet, पहले पिक्चर फिर सिलेबल आया, सिलेबल के बाद राइटिंग आया या देन आया, उसके बाद देन, देन मतलब छोटा सा अंश आया, जो लिखने की छोटा सा अंश आया, देन अल्फ़ाबेट आया like A B C D E F जो आता है वो आया। वाज वेरी स्लो इवोल्यूशन, ये बहुत ही धीरे धीरे इवोल्यूशन हुआ, उत्पन्न हुआ। In China the last step was never taken, और जो चाइना में इस लास्ट स्टेप को नहीं लिया गया। तो ये ओवरऑल था दोस्तों हमारा जो चैप्टर होता है यहाँ पे ideas that help mankind, ये कंप्लीट होता है। स्टूडेंट्स यदि कहीं खामी हो तो रिक्वेस्ट है आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं। बहुत ही अच्छे तरीके से हमने पढ़ाया है, सिर्फ पहला अपलोडिंग वीडियो में थोड़ा दिक्कत आ गई, उसके लिए माफ़ी चाहता हूँ। और यदि जो स्टूडेंट्स part-3 से पहले part-2 या part-1 नहीं देखे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, रिक्वेस्ट है आप देख सकते हैं। और स्टूडेंट काफ़ी मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, रिक्वेस्ट है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अच्छा लगे तो शेयर कीजिए। मेरा उद्देश्य है कि जो दूसरे बच्चे हैं वो शिक्षित हो सके, वो पढ़ सके। धन्यवाद, धन्यवाद बच्चों।